दोस्तों बहुत से लोग का यह करें, Spider-Man 3 में डॉक्टर स्ट्रेंज हो सकते हैं, बाखी उन्हेस के भी पीटर पाकर हो सकते हैं, तो यह आप मॉर्बियस और वेलम को भी आना चाहिए, क्योंकि दोस्तों अगर आगे जाके लाइव एक्षिन Spider-Man मुवी बनती है, उसको इंट तो आप किसे देखना पसंद करेंगे, साथी साथ, जो लोग मेरे चैनल पे नए आया है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके, हमारी Comic Book Talks Family का हिस्सा बन जाए, तो दोस्तों हम लोग शिरुवात करते हैं, मॉर्बियस है, यहाप दोस्तों जब हम लोग ने अमॉर्बियस के स्पाइडामन से नहीं मिला था, बलकि यह मिला था, साम रैमी के टॉबी मगवार स्पाइडामन से, इसका बताब बहुत से लोग को यह कर रहा था, कि जो मॉर्बियस है, वो एक्चुली में साम रैमी के इन्वर्स में एक्जिस्ट करता है, लेकिन दोस्तों ऐसा कैसे हो सक क्योंकि ट्रेलर के एंड में हम लोग क्या लेखते हैं, वल्चर का अपीरेंस, यानि दोस्तों देखने से लाग रहा है कि जिल से निकल गया है, और माइकल मॉर्बेस का राज समझ गया कि वही लिविव एम्पायर है, और बाद में उसके पास जाता है, शायद उसे अपनी सुपर विलन की टीम में रिक्रूट करने है, अब ऐसा कैसे हो रहा है, क्योंकि दोस्तों, अगर हम लोग मुई की टाइम लाइन की बात करें, तो यहाँ पर पहले मौर्बेस आ रही है, उसके बाद वेनम आएगी, फिर दिसमबर में, यानि की 2021 में हम लोग को स्पाइडर म कभी यह एंटी सुपर हीरो की मुवी कितनी अच्छे चल गई थी, लेकिन अब बात है, वेनम वर्सिस कालनेच की, तो अगर इसमें स्पाइडर में का रोल होगा, तो काफी ज़्यता मजा आएगा, अगर मालीच दोस्तों, वेनम की इनवर्स में स्पाइडर में नहीं जा स घए और ऐन जोसे और एयम, यह भी स्पाइडर में की होगी, और आगर मह भी ईवझस यह मोचोँ दूसरी वी मलीच में आ जाए मोचों दूसरी वोई मं आ जाए या फिर वेनम वैंजर में पार्ट हो जाए तो आइससा नहीं हो सकता है, क्वेकि दोस्तों, मेरे सबसेस में अगर Spider-Man 3 आ रही है तो इसमें ये दोनों के राक्टरस आ सकते हैं आग जाके Spider-Man 4 में आ सकते हैं लेकिन इन सब के अलावा बाकी movies में इलोका पीरिस नहीं हो सकता है इसलिए दोस्तों क्योंकि Venom और Morbius Sony के characters है इसलिए वो बाकी movies बनी आ सकते हैं लेकिन दोस्तों मेरे सबसे इसमें कोई दिक्कत नहीं चाहिए क्योंकि महारवास स्टोरी में इसमें बहुत से स्टोरी लाइन है और वैसे भी Spider-Verse की लाइन अलग है तो यहां पर अगर Spider-Man, Morbius Venom ने अलग स्टोरी लाइन बनाएं तो वह और अच्छा होगा लेकिन दोस्तों यहां पर audience के मैंड में एक कोशन आएगा कि यहां पर एक ऐसी स्टोरी हो फिर शायद हम लोगों को देखनों को नहीं मिल पाएगी जो की है Morbius वर्सेज ब्लेड जहां दोस्तों जैसे कि हम सब लोग जानते कि Morbius एक Vampire है और ब्लेड जो है उसका काम है Vampire को हंट करना हाला कि अगर आप लोग यह यह नहीं जानते तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ब्लेड भी हाफ Vampire यहां पर दूसरी तरफ जहां पर मॉर्बियस और बाकी Vampire को सरल नेट से प्रॉब्लम होती है वही ब्लेड को इससे कोई दिक्कत नहीं होती और यहां पर क्या हो अगर ऐसा टीम अप हो जाए कि Morb प्रॉब्यस से बिलॉंग करता है तो उसी तरीके से उस इन्यूवर्स के डॉक्टर स्ट्रेंज और पीटर पाकर आ रहे है और रही बत वेनम की तो वेनम को अगर स्पाइडर मन के उन्यूवर्स में आना है तो यहां पर मैजिक करने कोई टेक्नोलजी की जोद पड़ेगी क्योंकि हो सकते हैं वेनम की उन्यूवर्स में एक ऐसा सुपर हेरो एक्जिस करता हो जो इस टेक्नोलजी पर काम कर रहा होगा जिसके विजह से वेनम बाद में करेंट मार्वा सिद्मेटिकर उसमें आ सकता है लेकिन दोस्तों यह सब परवरेंट बेसेस पे नहीं होगा यह लेकिन यहां पर अब और्डेंस के बास एक ऐसा कोशन आ रहा है जो की और्डेंस समझना चाहती है क्योंकि अगर हम लोग बात करें अनिमेटिट स्पाइडर वर्स मुई की तो इसमें हम लोग देखे हैं कि मैस मुरालस के पीछे पूरी स्टोरी थी लेकिन अगर हम लोग बात करें करेंट मार्वस इनमेटिन या फिर सोनी नुवस के स्पाइडर वर्स मुई की तो हो सकते हैं यह स्टोरी पीटा पाकर पर बेस हो अब दोस्तों इसे के लावा एक और कोशन आता है कि वेनम को स्पाइडर मन जैसी पावर्स कम मिलेगी क्या उसके इनुए में बलक चार स्पाइडर मन दिखाए देंगे पहला टॉम होलेंड का पीटर पाकर उसके बाट एंड्रु ग्राफल टॉप यंग वर फिर एक स्पाइडर मन जो वेनम की नुवस से बिलॉंग करेगा और वैसे दोस्तों जब हम लोग ने वेनम पार्ट वन मुई देखे थी तो हम ल कोई कमबाइन मुई बनती है तो यहां पर भी मॉर्बेस आया है वेनम आया फिर बाकी कोई सुपर हीरो या एंटी हीरो आएगा फिर उन सब की मिला के एक मुई बनेगी जो आर्डेंस को देखने में काफी ज़दा मजा आएगा साथ दोस्तों बात करते हम लोग अपने अब यहां पर दोस्तों कॉमिक बुक की बात रहे जो एटर्नस थे वो कभी एलियंस थे ही ने वो अर्थ पर रहते थे और सेलेशल्स आया थे हुमेंस पर एक्सपेरिमेंट करने और उन्हें एटर्नस में कनवर्ट कर दिये और यहां तकि डेविंट्स जिनने हम लोग मॉं हम लोग को पदा है कि यहां पर चार बार स्नेप होँए पहला स्नेप थेरौस में किया था अर्थ पर दूसरा स्नेप थेरौस ने अपने प्लानेट पे किया थे ताकि वो सकते opens सोई हो अर्थ में वो जग्य हो जिनके उजिसे एक साथ आगे अब यहां पर कुछ इटरनस की पाउस भी पताएगी है जिसे एक्रिस की पावर सुपर हुमें स्टेंड और अगर हम लोग बात करें ना कि उसके पास ऐसी पावरे की वह वेपेंस को क्रियेट कर सकती है अब यहां पर इतने जदा अर्थ पर भारी पढ़ सकते हैं कि इटरनस को सेलिशल को बुलाना पड़ेगा इनी में से एक इटरनल जिसका नाम है एजेक्स उसके पास एक स्पेशल पावरे किसी वही एक इटरनल है जो कि सेलिशल से कम्मिनिकेट भी कर सकती याने दोस्तों सेलिशल का रोल बस पुराने सबब नहीं दिखा जाए कि जब वह इटरनस को क्रिएट कर रहे थे बलकि जो प्रदेंट टैमिन ने मारव सिनमाटिक नोस्म की अब भी देखने की बात होगी जब सेलिशल आएंगे अर्थ पे तो डॉक्टर स्टेंज का क्या ओदिन को भी जानते होंगे यहाँ पर डॉक्टर स्टेंज को एटरनस के बारे मन नहीं पता है तो इनके बारे मं पता करने के कोशिच करेंगे और हो सक्ता है कभी थौर अर्थ पर आइंटर्थ पर है तो यह थी रिलेटग युट प्रियो के रिलेटेटिटी स्पार डेवन 3 के वेनम से और इटरनस मुई से I hope आपको यी वीडियो पसंद आई होगी वैसे आपकी क्या वीजो पट्रटर टॉपिक पे अपने वीव जरूर कमेंट कीज़ और दोस्तों कर आप ऐसे यूनिक सुपर हीरो कॉंटेंट एंजॉय करना चाते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे सुपर हीरो फामली का हिस्सा बन जाएगा